अगर हम शिव पुरान के अनुसार देखें तो इसमें भगवान शिव जी की पूजा अर्चना की वीदियों के बारे में उलेक मिलता है उनी वीदियों में से एक सामन महीने की रात के समय शिवलिंग के पास दीपक जलाने का उलेक मिलता है शिव पुरान के अनुसार शिवलिंग के पास दीपक जलाने की पूझा वीदी बताई गई है अगर आप सामन के महीने में शिवलिंग के पास रात के समय में दीपक जलाते हैं तो इससे आपको अपने जीवन में धन से जुड़ी हुई परिशाणिया नहीं होंगी आपको धन संबंदी सभी परिशानियों से छुटकारा प्राप्त होगा शिवलिंग के पास दीपक जलाने से आपको धन संबंदी फाइदा भी होगा एक प्रचलित कथा के मुताबिक ऐसा कहा जाता है कि प्राचीन काल में गुण निधी नाम का एक व्यक्ति बहुत ही निर्धन था वह अपने और अपने परिवार के लिए भोजन की तलाश में लगा हुआ था उसको भोजन की तलाश करते करते रात हो गई और वह एक शिव मंदिर में पहुँच गया गुण निधी ने यह विचार किया कि रात के समय इसी स्थान पर अराम कर लेना उचित होगा लेकिन रात का समय था और वहां बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया था तब उसने अंधेरा दूर करने के लिए शिव मंदिर में अपनी कमीज जला दी रात के समय शिवलिंग के समक्ष परकाश करने के फल सरूप उसको अगले जनम में कुबेर देव का पद पराप्थ हुआ इसी वज़ा से ऐसा माना जाता है कि अगर व्यक्ति को धन्वान बनने की इच्चा है तो सामन महीने में रात के समय शिवलिंग के पास दीपक जलाना चाहिए तो दोस्तो ये थी हमारी आज की जानकारी उमीद करते हैं आपको बहुत पसंद आई होगी अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए शेयर कीजिए हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब कीजिए और अपने सुजावा में कमेंट बोक्स में भेजिए धन्यवाद